नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। दोस्तों, हमारे भारतवर्ष में जगह जगह पूरी फैली हुई ऐसी बहुत सारी ढेर सारी वनस्पतियाँ मिलती हैं जिसको हम लोग इग्नोर करते हैं और हम उसका प्रयोग नहीं कर पाते हैं। इसलिए ऐसा होता है क्योंकि हमें उसके बारे में जानकारी नहीं होती, उसके औषधि गुणों की पहचान नहीं होती। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कंटकारी के पौधे की। जी हाँ दोस्तों, आप जो वीडियो में देख रहे हैं ना, यह कंटकारी का पौधा है। यह हमारे आसपास ही मिलता है, हमारे खाली पड़ी ज़मीनों पे अपने आप उगता है, खेत खलिहानों में उगता है, मेड़ों पे उगता है और तालाब के किनारे भी यह आपको ऐसे ही उगा हुआ मिल जाएगा। जंगलों में तो मिलता ही मिलता है। तो दोस्तों, जहाँ भी इसको देखें ले आएँ, यह बड़ा ही चमत्कारिक पौधा है। आप इसको ले करके रख भी सकते हैं और विभिन्न रोगों में इसका प्रयोग भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको इसके फ़ायदे के बारे में बताऊंगा, इसका कैसे प्रयोग करना है यह भी बताऊंगा। वीडियो के साथ बने रहिए दोस्तों, वीडियो को स्किप मत करिए, पूरा देखिए क्योंकि यह आपके फ़ायदे के लिए वीडियो है। तो दोस्तों चलिए बताते हैं इसके क्या-क्या ज़बरदस्त फ़ायदे हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, यह दमा रोग में, यह ताकत को बढ़ाने के लिए, स्किन के रोग, किसी भी तरीके का स्किन का रोग हो उसके लिए, और पेट के कीड़ों को मारने के लिए, बुखार में, सर दर्द में, गंजेपन से छुटकारा दिलाने के लिए, और टीबी में, दमा रोग में, ऐसे न जाने कितने रोगों में यह काम आता है और पुराने समय से इसका प्रयोग चलता आ रहा है। वैद्य लोग आज भी इसका प्रयोग करते हैं दोस्तों। तो आपको मैं बताता हूं कि आपको कैसे इसका प्रयोग करना है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। नमस्कार। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे दमा रोग या अस्थमा रोग को कैसे ठीक करें। इसके लिए आपको क्या करना है, आप इसके पत्तों को लाएं, अच्छी तरीके से उसको साफ करके, कांटे को हटा करके और उसको अच्छे से कूट कूट करके हमाम दस्ते में या किसी चीज़ में कूट करके फिर कपड़े में छान, कपड़े में उसको रख करके और इसका रस निकालें पंद्रह से बीस एम एल और सुबह सुबह उसको पिलाएं। जिनको यह मरीज हैं उस खाली पेट पिलाएं और कुछ दिन तक लगातार करते रहने से उसके दमा रोग में फ़ायदा होता है और उसकी खांसी, भयंकर से भयंकर खांसी भी ठीक हो जाती है। अगर आपको यह ताज़ा ताज़ा नहीं मिल रहा है तो इसको ले करके इसके जड़ को लाएं और उसको अच्छी तरीके से साफ करके सुखा लें। दोस्तों, इसकी जड़ का चूर्ण बना के रख लें और फिर उसके एक से डेढ़ चम्मच या फिर दो चम्मच भी ले सकते हैं, उसको पानी में डाल करके उबालें।
और फिर क्या करें दोस्तों, उसको उबाल करके चाय बना लें। तो ग्राम पानी में को उबालें, थोड़ी सी यानी कि दो तीन ग्राम उसमें काली मिर्च मिला दें और चुटकी भर सेंधा नमक मिला दें स्वादानुसार, और फिर उसको चाय की तरह सिप सिप करके पिएं हल्का गुनगुना। और यह दिन में दो बार करें, एक बार बना लें और उसको एक बार ज़्यादा मात्रा में बना लें, दिन में दो बार हो जाए। फिर शाम को उसको हल्का गुनगुना करके पी लें, सुबह पी लें। ऐसा करने से एक हफ्ते के अंदर ही आपकी पुरानी से पुरानी खांसी ठीक हो जाएगी और आपका अस्थमा रोग में भी लाभ होगा। और कुछ दिन तक इसको कर लेंगे तो आपका दमा रोग भी ठीक हो जाएगा। एक और प्रयोग है दोस्तों इसका खांसी ठीक करने के लिए, आप इसके फूल को देखिए, फूल जो फूल के बीच में जो पीले पीले से दिख रहे हैं ना, उनको ढेर सारे इकट्ठा कर लीजिए, उसको कूट पीस करके पाउडर बना लीजिए सुखा करके, और फिर उसको शहद में मिला करके उसका सेवन करें। दिन में दो बार करें, सुबह शाम, और पाँच से छः ग्राम ही लेना है, उसको मिलाएं शहद में एक चम्मच और उसको सेवन कर लें। ऐसा करने से भी भयंकर से भयंकर पुरानी खांसी ठीक हो जाती है। बात करते हैं दोस्तों जिनको गंजेपन की जो समस्या होती है उनके लिए बात करते हैं। इसके लिए क्या करना है, इनके पत्तों को रस लाएं, पत्तों को कूट करके रस बनाएं और उस रस में शहद मिला करके और गंजे स्थान पे मालिश करने से धीरे-धीरे बाल आने लगते हैं। दोस्तों अगर गले के आसपास सूजन आ गई है और आपको उसको दूर करना है तो आपके आसपास जब कंटेरी दिख जाए तो आप क्या करें, इसके फल लाएं, फल को कूट पीस करके उसका चूर्ण बना, वो लेप बना लें, लेप वो लेप बना लें और उसको अपने जहाँ पे सूजन है वहाँ पे लगा लें। दो तीन दिन तक लगातार कर लेने से आपकी सूजन बिखर जाती है। और अगर सूजन की वजह से कोई दिक्कत होती है जैसे दर्द वगैरह, उससे भी छुटकारा मिलता है। दोस्तों टीबी के मरीजों में भी इसका प्रयोग किया जाता है, जिनको टीबी होती है वह कैसे प्रयोग करेंगे, तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसके सूखे फलों के चूर्ण को लेना है। तो इसके फल को सुखा के चूर्ण बना लें। दोस्तों इसके फलों के सूखे हुए चूर्ण की बराबर मात्रा में मुनक्का और पिपली को मिलाएं। दोस्तों इस मिश्रण को पाँच से छः ग्राम की मात्रा में लेकर के गाय के शुद्ध घी के साथ और थोड़ी सी इसमें शहद मिला करके सेवन करना है। प्रतिदिन सुबह उठ करके यह कार्य करना है। ऐसा कुछ दिन तक करने से टीबी रोग टीबी रोग भी ठीक हो जाता है। दोस्तों अगर दांतों में कीड़े लग गए हैं तो इसके फल को तोड़ें, उसमें से बीज को इकट्ठा करें, उसको जलाएं और फिर उसके ऊपर मुंह खोल के रखें। उसका धुआं लें, वहाँ उस स्थान पे धुआं जाना चाहिए जिधर कीड़ा लगा हुआ है दांत में। यह कार्य सात आठ मिनट तक करिए, ऐसे धुआं लेते रहिए और लार को जो टपके टपक टपकने दीजिए बाहर, तो दांत के कीड़े बाहर निकल जाएंगे।
अब दोस्तों बात करते हैं जिनको की कमजोरी होती है, जिनको अंदरूनी कमजोरी होती है, इनके जड़ों का चूर्ण लाएं, अश्वगंधा के साथ इनके जड़ों का प्रयोग करें। पाँच ग्राम इनको लें और पाँच ग्राम अश्वगंधा को लें, दोनों को मिला करके शुद्ध देसी गाय के दूध के साथ सेवन करना है रात में सोते समय। ऐसा करते हैं, आपको यह प्रयोग इक्कीस दिन तक ही करना है, इक्कीस दिन से ज़्यादा नहीं करना है। इक्कीस दिन में ही आपके अंदर गजब की ताकत आएगी, चुस्ती फुर्ती बनेगी, स्फूर्ति बनेगी दोस्तों आपके शरीर में। और दोस्तों इसका एक प्रयोग और है उल्टी के लिए, जिनको बार बार उल्टी आ रही है और आसपास अगर यह मिल जाए तो इसके ताज़े पत्तों का रस थोड़ी सी शहद मिला करके उसके रस को उसको पिला दें, उसकी उल्टी तुरंत बंद हो जाएगी। तो दोस्तों ये रहे कंटकारी के पौधे, कैसे लगे आपको ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।